हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर डेली की तरह जीके का टेस्ट लगाएंगे, जो कि मॉर्निंग सुबह सात बजे यहाँ पर जीके का टेस्ट लगाया जाता है। टॉप थर्टी क्वेश्चन आपके होते हैं, काफ़ी अच्छे प्रश्न होते हैं और बार-बार एग्जामों में पूछे जाने वाले प्रश्न होते हैं। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप ये वीडियो देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग सभी को, सभी को गुड मॉर्निंग। चलिए यहाँ पर आपका प्रश्न दिया गया है कि अध्यक्षात्मक शासन का उदय सर्वप्रथम किस देश में हुआ था। अध्यक्षात्मक जो आपका शासन है इसका जो उदय हुआ था सर्वप्रथम कहाँ पर, तो याद रखिए संविधान कहाँ बना था आपका, तो आपके अमेरिका में। ठीक है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी नंबर आपका हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। नेक्स्ट प्रश्न आपसे पूछा गया है कि पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है। पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है, तो यहाँ पर आपका जवाब से क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर जो आपका डी नंबर है योजना आयोग। याद रखिए कि पंच पंचवर्षीय योजना बनाता कौन है, तो आपका योजना आयोग, और योजना आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो आपके प्रधानमंत्री होते हैं। वर्तमान में योजना आयोग आपका खत्म हो गया है और नीति आयोग इसकी जगह आ गया है। ठीक है, तो बनाता आपका योजना आयोग है, लेकिन इसका निरीक्षण ये कह सकते हैं, इसका एक बार उसको पुनरीक्षण करके या देख करके आपका कह सकते हैं स्वीकृत प्रदान करता है और आपका राष्ट्रीय विकास परिषद करता है। ठीक है, मतलब उसका पूरी तरीके से निरीक्षण करने के बाद ही उसे यहाँ पर कह सकते हैं लागू करता है, तो आपका राष्ट्रीय विकास परिषद। लेकिन अगर बनाने का कार्य करता था तो आपका योजना आयोग करता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित नगरों में से किस एक में सर्वात्रिक सर्वात्रिक शौचालयान अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जा रहा है, अर्थात global, global automotive research centre. और ये जो स्थापित किया जा रहा है आपके ऑप्शन राइट यहाँ पर हो जाएगा कौन सा, आपका चेन्नई। ठीक है, चेन्नई में ये आपका जो ऑटोमेटिक रिसर्च सेंटर आपका है, ठीक है, ग्लोबल से संबंधित है, ये आपका यहाँ पर स्थापित किया जा रहा है। अगले प्रश्न को आते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि सूर्य देवता सावित्री को संबोधित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किसमें उल्लेखित है। आपने यहाँ पर हमेशा पढ़ा है गायत्री मंत्र, और गायत्री मंत्र जो कि आप विश्वामित्र ने यहाँ पर कह सकते हो उसे रचित किया है, और ये जो आपका उल्लेख मिलता है आपके किसमें, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऋग्वेद में। तो गायत्री मंत्र का उल्लेख हाँ आपके ऋग्वेद में, और लिखा किसने है, तो आपके विश्वामित्र ने। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है कि अध्यादेश जारी करने का अधिकार राष्ट्रपति का कौन सा अधिकार है। आपने देखा है कि अगर संसद में कार्यवाही नहीं चल रही है, ठीक है, और अगर किसी प्रकार से अगर अचानक से बुलाना पड़े तो इसके लिए क्या होता है कि राष्ट्रपति के पास अधिकार होता है कि वो अध्यादेश के जरिए वो आपके छः सप्ताह के अंदर अंदर आपकी कह सकते हैं कि एक बैठक होनी अनिवार्य हो जाती है, उसे हम लोग अध्यादेश कहते हैं। तो अध्यादेश की जो अधिकार है ये किस प्रकार का अधिकार है राष्ट्रपति का? तो याद रखिए ये जो अधिकार है ये आपका विधायी अधिकार है। कैसा है? ये आपका विधायी अधिकार है, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि पवन ऊर्जा उत्पादन के क्षेत्र में विश्व का अग्रणी देश कौन सा है? देखिए पवन ऊर्जा है मतलब क्या होता है कि पवन आपके कह सकते हैं कि चक्कियाँ लगाई जाती हैं, फिर आपके टरबाइन लगाई जाती है और टरबाइन लगाने के बाद यहाँ पर कह सकते हैं इससे विद्युत उत्पादन होता है, ठीक है। तो इसमें विश्व का अग्रणी देश आपका कौन सा है? तो देखो प्रथम स्थान 2020 में जो आपका है वो आपका चीन का है, बल्कि चीन तो है नहीं यहाँ पर, तो चीन के बाद आपका कौन आता है? तो अमेरिका। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा, अमेरिका, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि हीरा उत्पादन करने में मध्य प्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? हीरा उत्पादन, और हीरा उत्पादन में देखा जाए तो आपके मध्य प्रदेश का जो स्थान आता है वो आपका प्रथम स्थान आता है, ठीक है। याद रखिएगा आपके भारत में हीरा आपके कहाँ होता है? मध्य प्रदेश में होता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि जैन धर्म तथा बौद्ध धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं। जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों लोग जो विश्वास करते हैं वो किस पर विश्वास करते हैं? कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत पर, या मृत्यु के पश्चात की मोक्ष संभव, या स्त्री तथा पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, या जीवन में मध्य मार्ग सर्वश्रेष्ठ है। राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर आपका जवाब सही क्या हो जाएगा? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आपकी कहाँ पर है? तो आपका द हेग, अर्थात आपके नीदरलैंड, ऑप्शन आपका यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा द हेग, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आपका यहाँ पर है। और यहाँ पर अगला प्रश्न पूछा गया है, कह रहा आपसे कि पहला मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री ने तैयार किया था? पहला मानव विकास सूचकांक एच डी I, ठीक है, आपका एच डी I होता है, मतलब यहाँ पर कह सकते हैं कि जो मनुष्य से संबंधित जो आपका कैसे खाना पीना कैसा खुराक है, है ना, उसके आधारित होती है। तो विकास सूचकांक जो सर्वप्रथम किया था ये अर्थशास्त्री थे आपके महबूब उल हक, महबूब उल हक, और ये जो आपके हैं पाकिस्तानी हैं, ठीक है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर बी हो जाएगा। इन्होंने पहला मानव विकास सूचकांक तैयार किया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि चार दक्षिणी राज्य आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में से कौन, कौन सा सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ सीमावर्ती है? यहाँ पर देखिए आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, इनमें से आपको बताना है कि सबसे अधिक भारतीय राज्यों के साथ जो सीमा परवर्ती आपके हैं वो आपके कौन से?
तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा आपका देखिए आंध्र प्रदेश कर्नाटक में से प्रत्येक। यहाँ तरह कह सकते हैं आंध्र प्रदेश और कर्नाटक सेम टू सेम यहाँ पर कह सकते हैं सीमा बनाते हैं एक दूसरे से, ठीक है, जो आपके अब, आ, मतलब आप आसपास के जो आपके राज्य हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों का धर्म मुख्यतः किस पर आधारित था? सिंधु घाटी की सभ्यता के जो लोग थे वो किस धर्म से संबंधित थे, अर्थात वो लोग किस धर्म को महत्व ज़्यादा देते थे? तो ये हमको किसको देते थे? तो कह सकते हैं कि ये जो देते थे मातृ देवी की पूजा, ठीक है, किसकी? मातृ देवी की पूजा, ये कह सकते हैं मुख्य आधार था इनका, ठीक है। और यहाँ पर कह सकते हैं कि अगले प्रश्न को और बढ़ते हैं, कह रहा आपसे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अभी हमने बताया था अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है ना, the Hague में स्थित है, और इसमें न्यायाधीशों की जो संख्या होती है वो आपकी कितनी होती है? तो याद रखिए आपकी पंद्रह होती है। कितनी होती है? पंद्रह होती है। और इनका कार्यकाल नौ वर्ष का होता है, ठीक है, इनका कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। और अगले प्रश्न को और बढ़ते हैं, प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि पार्ले ग्रुप के थम्स अप नामक ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया था? तो याद रखिए Parle group Thums Up, Thums Up नहीं होता है, नाम, नाम सुनिए, थम्स अप तो आप जानते ही हैं। तो पार्ले ग्रुप के थम्स अप नामक ब्रांड को किस बहुराष्ट्रीय कंपनी ने खरीद लिया था? तो यहाँ पर याद रखिए यह कंपनी आपकी कोका कोला, ठीक है, कोका कोला है। आप देखते हैं कि आप जाएंगे तो कोका कोला और थम्स अप है ना, या तो कोका कोला मिल जाएगी या थम्स अप मिल जाएगी, तो वो आपकी कह सकते हैं आपकी कोका कोला ने खरीद लिया। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि मध्य प्रदेश में मैंगनीज उत्पादन के प्रमुख जिले कौन से हैं? मैंगनीज उत्पादन के प्रमुख जिले जो आपके हैं वो आपके कौन से यहाँ पर? तो यहाँ पर आपका जवाब मध्य प्रदेश में याद रखिएगा जो आपका बालघाट है या बालाघाट है और आपका छिंदवाड़ा है, ठीक है, छिंदवाड़ा है और बालाघाट, यहाँ पर आपके मैंगनीज उत्पादन के मुख्य आपके कह सकते हैं जिले हैं जहाँ पर मैंगनीज का उत्पादन होता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि प्राचीन भारतीय कला एवं स्थापत्य के चरमोत्कर्ष का युग है, मतलब कि भारतीय जो प्राचीन भारतीय कला और स्थापत्य कला है ये अपने चरम पर जो थी वो किस युग पर थी? तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका गुप्त काल। और याद रखिए गुप्त काल में आपके बहुत सारे आपके मंदिर बने हैं, ईंटों से भी बने हैं, जैसे कि आपके कानपुर देहात में ईंटों का बना हुआ मंदिर है, ठीक है, कानपुर देहात में, ठीक है। तो इस प्रकार से चरम पर आपका जो था स्थापत्य कला वो आपके गुप्त काल, इसीलिए गुप्त काल को स्वर्ण युग काल का भी कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पर कानपुर देहात में हमने बताया भीतर गांव, ठीक है, भीतर गांव है कानपुर देहात में, जहाँ पर ईंटों का बना हुआ मंदिर था, जो कि गुप्त काल में पहला मंदिर था, ठीक है, ईंटों से। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है? आईएमएफ। और आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो आपके वाशिंगटन में है, ठीक है, कहाँ पर है? वाशिंगटन में है। ऑप्शन आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है यहाँ पर कि पेट्रोलियम पदार्थों की बिक्री के लिए पेट्रो कार्ड किस कंपनी द्वारा जारी किए जाते हैं? पेट्रोलियम पदार्थों की बिक्री के लिए जो पेट्रो कार्ड होते हैं वो आपके जारी किए जाते हैं आपके बीपीसीएल। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर B number Bharat petroleum corporation limited, option आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, कह रहा भारत में विकसित करने के लिए पहला आधुनिक उद्योग कौन था? भारत में जो पहला उद्योग स्थापित किया गया था, ठीक है, वो आपका आधुनिक उद्योग कौन था? ये पहला आधुनिक उद्योग की बात कह रहा है, तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? First number iron and steel उद्योग, ठीक है, आयरन एंड स्टील उद्योग ये आपका कह सकते हैं भारत में पहला आधुनिक उद्योग था, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे मोहनजोदाड़ो में किए गए खनन कार्य में से ऐसा पता चलता है कि उस काल के लोग कृषि करना जानते थे, किंतु वे चावल की भी, मतलब जो चावल होता है धान की भी फसल उगाते थे। इनमें से कुछ पुरातत्ववेदाओं का संदेह है, यह संदेह क्या है? मतलब कह रहे हैं कि कृषि तो करते थे और चावल के भी साक्ष्य मिले हैं, लेकिन इनमें से संदेह है, और ये जो संदेह व्यक्त किया है वो किसने व्यक्त किया है? तो आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर देख सकते हैं डॉक्टर ए एल बासम, ठीक है, डॉक्टर यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो यहाँ पर डी नंबर आपका है, डॉक्टर ए एल बासम ने यह व्यक्त किया है कि यहाँ पर जो धान के भी हैं उनके यहाँ पर साक्ष्य आपके हैं, ठीक है, इन्होंने संदेह बताया है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे अपनी शैशवावस्था में ही जनसंघ को राष्ट्रीय दल का दर्जा का मिला। अपनी शैशवावस्था मतलब वो जब विकसित ही हुई आपकी यहाँ पर जनसंघ, ठीक है, जनसंघ राष्ट्रीय दल जो आपका विकसित हुआ था तब इसे कह सकते हैं अपने शैशवावस्था में विकसित हो गई और इसे राष्ट्रीय दल का दर्जा भी मिल गया था जनसंघ को। और जनसंघ को जो राष्ट्रीय दल का दर्जा मिला था वो आपका कब मिला था? तो ये मिला था आपका 6 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को मिला था। याद रखिएगा कि किसी भी पार्टी को राष्ट्रीय दर्जा दिया जाता है अगर वो चार सीटें किसी भी राज्य में लोकसभा की सीटें अगर जीत लेता है तो उस पार्टी को राष्ट्रीय दर्जा घोषित कर दिया जाता है, किसी भी राज्य में हो अगर चार सीटें लोकसभा की जीत लेता है, ठीक है, मतलब कि संसद अगर बन जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे कि प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय का, राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है। अगर आपसे पर पर व्यक्ति कैपिटल जो इनकम होती है प्रति व्यक्ति आय, अगर ये निकालने के लिए बोला जाए तो आप किसका भाग देंगे? वहाँ पर भाग भी देना पड़ेगा। तो आपका जवाब सही हो जाएगा ऑप्शन राइट। याद रखिए प्रति व्यक्ति आय बराबर क्या होता है कि यहाँ पर वो जो देश है और देश की कुल जनसंख्या, ठीक है, टोटल देश हो आपका जो हो जाएगा, जी जैसे भारत हो गया तो आपका देश और कुल जनसंख्या है, इसे अगर भाग दे देते हैं तो आपकी राष्ट्रीय आय आपकी निकल जाती है। याद रखिए भारत में जो राष्ट्रीय आय होती है वो आपकी लोकल होती है। लोकल मतलब ये होती है कि बहुत आपके ऐसे धंधे होते हैं जो लोग पूरी तरीके से टैक्स नहीं देते हैं और अपनी पूरी इनकम नहीं दिखाते हैं, कहीं ना कहीं चोरी कर ली जाती है।
और अगर पूरी तरीके से ये आपकी पैसे दिखा दें तो सरकार के पास बहुत पैसा भी हो जाए, है ना, और इसकी जो जीडीपी है वो बहुत आगे पहुँच जाए, लगभग सभी देशों के बराबर हो जाए, है ना, नंबर वन भी पहुँच सकती है। तो भारत में भी कह सकते हैं कई माफिया होते हैं, है ना। चलिए अगला प्रश्न आपका है, मतलब ये कह सकते हैं भारत की जीडीपी हो, जीडीपी होती है वो वास्तविक जीडीपी नहीं होती है। यहाँ पर अगला है कि तपोवन और विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तपोवन और विष्णुगढ़, तो एक पॉइंट से आपको पता है कि विष्णुगढ़, तो विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजना जो आपकी स्थित है वहाँ पर कि कहाँ पर, तो हमने आपको एक मंदिर भी पढ़ाया था यहाँ पर, जो आपका जवाब हो जाएगा कौन सा, तो आपका उत्तराखंड में यहाँ पर तपोवन और आपका विष्णुगढ़ जल विद्युत परियोजनाएं आपकी स्थित है। ऑप्शन आपके यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग नाना प्रकार की सब्जियां, नाना मतलब क्या होता है कि कई प्रकार की सब्जियां, अन्न तथा फलों का उपयोग करते थे। मुख्य रूप से वे, देखो फल का तो वो प्रयोग करते थे, अन्न का भी प्रयोग करते थे, सब्जी का भी प्रयोग करते थे, लेकिन यहाँ पर मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो वो जो प्रयोग करते थे वो किसका प्रयोग करते थे, तो राइट आंसर आपका यहाँ हो जाएगा निर्मिष तथा समिष दोनों का सेवन। यहाँ पर ऑप्शन आपका यहाँ पर जो हो जाएगा वो आपका सी प्रकार का हो जाएगा। मतलब कह सकते हैं कि निर्मिष और समिष दोनों प्रकार का सेवन करते थे। यहाँ पर आपके सब्जी अन्य फल का उपयोग करते थे और इसके बाद जैसे आपके मांस हो गया, है ना, मांस हो गया, इस प्रकार की चीज़ें भी वो खाते। जैसे जंग, जानवर होते हैं, मतलब जैसे जंगल में जाते शिकार करते तो उनको भी करते थे, ये हर प्रकार के कर सकते, नाना प्रकार मतलब हर प्रकार के कर सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आपका शाकाहारी मांसाहारी यहाँ पर कह सकते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात का तौर पर जाना जाता है? नियाग्रा प्रपात के नाम क्यों दिया गया है? तो याद रखिए अमेरिका में नियाग्रा प्रपात ये विश्व का सबसे चौड़ा प्रपात है। इसकी तुलना आपके भारत में एक प्रपात से की गई है, इसीलिए भारत की इस प्रपात को नियाग्रा प्रपात नाम दिया गया है। और ये आपका है चित्रकूट जलप्रपात, ठीक है। चित्रकूट जलप्रपात है, यह भारत का आपका चौड़ा जलप्रपात है जिसकी तुलना अमेरिका के नियाग्रा जलप्रपात से की गई है, ठीक है। इसीलिए इसका नाम यहाँ पर नियाग्रा प्रपात कहा जाता है, बल्कि है क्या, तो चित्रकूट प्रपात है। यह का जो आपका है आकार की दृष्टि से चौड़ा आपका है, ठीक है। इस प्रश्न आपका है कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो याद रखिए बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो आपके कहाँ पर, राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा बोध गया। और याद रखिएगा भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति आपकी बुद्ध पूर्णिमा के दिन हुई थी। इनकी मृत्यु भी बुद्ध पूर्णिमा के दिन हुई थी और इनका जन्म भी बुद्ध पूर्णिमा के दिन हुआ था, इसी कारण यहाँ पर बुद्ध पूर्णिमा आपकी मनाई भी जाती है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि अब तक किस मुख्य निर्वाचक आयुक्त का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है?
सबसे लंबा कार्यकाल जो पूछा है मुख्य निर्वाचन आयुक्त, ठीक है, जो निर्वाचन आयोग होता है उसमें आपका मुख्य होता है, ठीक है। कुल मिला के देखा जाए तो आपके तीन होते हैं, अर्थात तो एक अध्यक्ष होता है, दो आपके अन्य सदस्य होते हैं। तो इसमें मुख्य जो होता है उसमें सबसे जो लंबा कार्यकाल रहा है वो सुकुमार सेन का रहा है, ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रथम कृषि गणना कब की गई थी? प्रथम कृषि गणना, तो कृषि की प्रथम गणना जो की गई थी वो आपकी 1970 में, ठीक है, कब की गई थी? 1970 में की गई थी। ऑप्शन आपका यहाँ पर यहाँ पर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, कह रहा आपसे कि वर्ष 2007 में ISRO, Indian Space Research Organisation जो आपका है, तो इसरो ने निम्न तापी इंजनों का प्रयोग कर सफलतापूर्वक एक रॉकेट परीक्षण किया। इसके लिए प्रयोग में लाया गया जो परीक्षण स्टैंड कहाँ अवस्थित है? मतलब कह रहे हैं कि इसरो ने निम्न तापी इंजन का प्रयोग किया था सफलतापूर्वक, और ये रॉकेट जो परीक्षण हुआ था ये आपके कहाँ पर किया गया था? तो ये जो आपका किया गया था आपके तो महेंद्रगिरी, महेंद्रगिरी हमने बताया था कि जो आपका भारत है तो भारत में जो पूर्वी तट है वहाँ पर आपका महेंद्रगिरी आपका है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर महेंद्रगिरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि, सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि थी वो आपकी कैसी थी? तो यहाँ पर कह सकते हैं भाव चित्रात्मक बोला जाता है। और ये जो आपकी थी एक लाइन में दाहिने से बाएं ओर और दूसरी लाइन में बाएं से दाहिने, अर्थात पहले हम लोग ऐसे लिखते चले जाते हैं, ये लोग ऐसे लिखते थे लेकिन वापस इधर रिटर्न मारते थे, फिर ऐसे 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 करते लिखते थे। कुल मिला के देखा जाए तो ये ब्राह्मी लिपि से मिलती जुलती थी। 400 वर्ड हुआ करते थे इनकी लिपि में। वर्तमान में जो भारतीय ब्राह्मी लिपि थी तो उसमें से उनतालीस ही वर्ड आपको मिलते हैं, ठीक है। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति के द्वारा की गई है? मतलब कि जो राष्ट्रीय आपातकाल होता है वो आपके राष्ट्रपति के द्वारा ही यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। और अब तक देखा जाए तो आपकी तीन बार आपकी हो चुकी है। तीन बार में पहली आपकी हुई थी 26 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ। फिर आपकी हुई थी तीन दिसंबर, तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को जो बांग्लादेश से हुआ था। पहला चाइना के विरुद्ध हुआ था, जब चाइना से युद्ध हुआ। दूसरा आपका यहाँ पर जब बांग्लादेश के साथ है ना, और तीसरा जो आपका हुआ वो आपका 25 जून 1975 को हुआ था, ठीक है। तो इस प्रकार से बासठ, इकहत्तर, पचहत्तर ये तीन डेट आपकी हैं, ठीक है। अगला है कि प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर 1975 में, ठीक है, 1975 में की गई थी। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारतीय मानक समय देशांतर के नज़दीक है?
भारतीय मानक समय देशांतर के नज़दीक है? तो यहाँ पर आपका होशंगाबाद, ठीक है, यहाँ पर हमने बताया था जैसे आपका भारत है वहाँ से आपका साढ़े बयासी आपकी निकलती है, जो कि यूपी से भी निकलती है, है ना, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, मतलब कुल मिला के पाँच राज्यों से निकलती है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ठीक है, और उड़ीसा और आंध्र प्रदेश यहाँ से गुजरती है, जो कि होशंगाबाद इसके सबसे पास में पड़ जाता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि पानीपत की तृतीय लड़ाई में मराठों की हार का सबसे प्रमुख कारण क्या था? मराठा लोग हार गए थे, वैसे देखा जाए तो काफ़ी मजबूत थे मराठा, फिर भी हार गए थे। यहाँ पर किस वजह से हार गए थे? तो यहाँ पर जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट, भाव ने लड़ाई ढाई मास के लिए टाल दी थी, ठीक है, ये एक कारण है, हो सकता है पहली बार आप पढ़ रहे हो तो ये भी कारण आपकी है कि भाव ने लड़ाई ढाई मास के लिए यहाँ पर टाल दिया था। तो उसमें क्या हुआ कि जो, जो कह सकते हैं कि इनकी सेना, सैन्य कुशलता वो आपकी कमज़ोर हो गई थी, ठीक है, सैन्य कुशलता आपकी जो थी वो कमज़ोर हो गई थी, इस कारण से यहाँ पर आपका डी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि अब्राहम लिंकन के हत्यारे का नाम क्या था? अब्राहम लिंकन के हत्यारे का नाम क्या था? तो अब्राहम लिंकन के हत्यारे का नाम था, याद रखिए, बूथ। क्या था? बूथ था। ऑप्शन आपका फर्स्ट हो जाएगा। अगला है, प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? यह प्रश्न आपका बार बार पूछा गया है और जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर जो फर्स्ट नंबर है केसी नियोगी। केसी नियोगी प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि खारी मिट्टी में कौन सी वनस्पति उग सकती है? खारी मिट्टी, खारी मिट्टी अगर हो गई है तो उसमें से उग सकती है आपकी कौन? तो आपके लवण अवरोधी घास, मतलब जो घास होती हैं उस प्रकार की हो जाएंगी। तो यहाँ पर आपका कह सकते हैं कि लवण अवरोधी आपकी घास उग सकते हैं, ठीक है, अगर यहाँ पर कह सकते हैं खारी मिट्टी है। अगला है रुपया नामक चांदी का सिक्का जो चलाया था सबसे पहले किसने चलाया था? चांदी का रुपया। और चांदी का रुपया जो कि कह सकते हैं कि ये आपके शेर शाह सूरी ने, ठीक है, ऑप्शन आपका यहाँ पर कह सकते हैं ये जो हो जाएगा सी हो जाएगा, शेर शाह सूरी ने चांदी रुपए का सिक्का आपका चलाया था। शेर शाह का समयकाल भी काफ़ी अच्छा था और इसने कई सरायें, है ना, बहुत चीज़ें बनवाया था अपने यहाँ पर। तो इस प्रकार से आपके हंड्रेड प्रश्न आपके हुए। हमने आज चालीस प्रश्न का आपका टेस्ट लगवाया है, ठीक है, काफ़ी अच्छे प्रश्न थे और यहाँ पर कह सकते हैं कि रिवीजन के तौर पे आपकी काफ़ी अच्छी क्लास रहती है। डेली का डेली यहाँ पर टेस्ट लगा सकते हैं और जिस प्रश्न में आपको कन्फ्यूजन होती है उसे एक बार नेट में चेक कर लिए और उसके बारे में विस्तार से जानकारी भी ले सकते हैं, जिससे आपको पूरी तरीके से ज्ञान मिल सके, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। सभी लोग वीडियो को लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।